जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखेगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कामदा एकादशी व्रत की कथा सुनेंगे, जो कि चैत मास के शुक्ल पक्ष में आती है। तो अब की बार बता दूं कि साल 2024 में कामदा एकादशी का व्रत जो है वो 19 अप्रैल को रखा जाएगा। दिन है शुक्रवार। तो एकादशी के व्रत करने वालों को कथा जरूर सुननी चाहिए या पढ़नी चाहिए, क्योंकि जब तक हम कथा नहीं सुनते हैं तब तक हमारा व्रत पूरा नहीं होता है। तो इसलिए कथा जरूर सुनिएगा। तो चलिए कथा को शुरू करती हूँ, तो आप लोग पूरा कथा जरूर सुनिएगा। तो सबसे पहले बता दूं कि इस दिन विष्णु भगवान की पूजा विधि विधान से की जाती है कामदा एकादशी के दिन, क्योंकि एकादशी जो है वो भगवान विष्णु का स्वरूप माना गया है, इसीलिए एकादशी में भगवान विष्णु की पूजा विधि विधान से करनी चाहिए। और एकादशी में ज़्यादा से ज़्यादा पीले चीज़ का प्रयोग करना चाहिए। केले का भोग लगाइएगा, पीला वस्त्र धारण कीजिएगा, पीला पुष्प अर्पित कीजिएगा, धूप, रोली, चंदन, ये सबसे भगवान की हमें पूजा करनी है। और बता दूं कि जो भी भक्त कामदा एकादशी का व्रत रखते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। कामदा एकादशी को फलदा एकादशी भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को करने से मनुष्य को सौ यज्ञ समान फल मिलता है। कामदा एकादशी पर विधि विधान के साथ में पूजा करने के साथ साथ कामदा एकादशी व्रत की कथा भी जरूर सुननी चाहिए, तभी जाके हमें व्रत का पूरा लाभ मिलता है। तो चलिए कथा को शुरू करते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर को चैत्र शुक्ल पक्ष की कामदा एकादशी की कथा सुनाई थी। रघुकुल के राजा दिलीप ने भी कामदा एकादशी की कथा को अपने गुरु वशिष्ठ जी से सुना था। प्राचीन काल में पौंड्रिक नाम का एक राजा था जो भोग विलास में डूबा रहता था। उसके राज्य में ललित और ललिता नाम के स्त्री और पुरुष रहते थे। ललित और ललिता एक दूसरे के बिना एक क्षण भी नहीं रहते थे। वो एक दूसरे से बहुत अथाह प्रेम करते थे। एक दिन राजा के सभा में ललित गीत गा रहा था, लेकिन तभी उसका ध्यान अपनी पत्नी की ओर चला गया। उसका स्वर बिगड़ गया और यह देख करके राजा पौंड्रिक बहुत क्रोधित हुआ और क्रोध में आकर के ललित को राक्षस बनने का श्राप दे दिया। तब ललित मांस का भक्षण करने वाला राक्षस राक्षस बन गया। अपने पति का ये हाल देख करके ललिता बहुत दुखी हुई और अपने पति को ठीक करने के लिए ललिता ने कई लोगों से इसके बारे में पूछा, लेकिन कोई इसका समाधान नहीं बताया। तब ललिता ने अपने पति के पीछे पीछे जा रही थी। तब वो चलते चलते ललिता विंध्याचल पर्वत पर श्रृंगी ऋषि के आश्रम में गई और वहां जा कर के ललिता ने दोनों हाथ जोड़ करके श्रृंगी ऋषि को प्रणाम किया और उसने अपने पति का पूरा हाल श्रृंगी ऋषि को बताया।
ऋषि ने ललिता की मनोकामना पूरी करने वाला व्रत कामदा एकादशी के व्रत रखने के लिए कहा। का नियम पूर्वक पालन करके व्रत का सारा पुण्य अपने पति को दे देना, तब उस व्रत के प्रभाव से तुम्हारा पति राक्षस योनि से श्राप से मुक्ति मिल जाएगी। तब ललिता ने ऋषि सरंगी के कहे अनुसार भगवान विष्णु को ध्यान में करते हुए उसने विधि विधान के साथ में कामदा एकादशी का व्रत किया। ऋषि के बताए अनुसार उसने चैत शुक्ल पक्ष की कामदा एकादशी का व्रत किया और उसके अगले दिन द्वादशी को पारण करके व्रत को पूरा किया और उस व्रत के सारा पुण्य अपने पति ललित को दे दिया। इसी तरह से व्रत पूरा होने पर भगवान विष्णु ने ललिता के पति को फिर से मनुष्य की योनि में भेजकर राक्षस योनि से मुक्त कर दिया। इसी प्रकार दोनों का जीवन कष्टों से मुक्त हो गया और श्री हरि का भजन कीर्तन करते हुए अंत में दोनों मोक्ष की प्राप्त हो गए। सब लोग बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय। तो ये कथा मेरा यहीं तक कथा कैसा लगा ये कथा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई आज कामदा एकादशी के दिन कामदा एकादशी व्रत की कथा को सुन सके। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।